मैं तुझे जान लूँ, तू मुझे जान ले। मैं तुझे पहचान लूँ, तू मुझे पहचान ले। बहुत ही सरल है प्यार का ये व्याकरण, तेरी मैं मान लूँ, मेरी तू मान ले। नमस्कार, जय जिनेंद्र। मैं आपकी होस्ट और आपकी दोस्त anchor Ranjana Jain एक बार फिर से अपने चैनल पे आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, आज एक ऐसे विषय को लेकर जुड़ी हूँ जो हमारे लिए बहुत खास है, जिन्होंने जीवन भर हमारे लिए बहुत कुछ किया है और कभी हमें ऐसा मौका मिले कि हमें उनके लिए कुछ कहना है तो ये हमारे लिए बहुत यादगार क्षण रहता है। जी हाँ, बिल्कुल सही समझ रहे हैं। मैं बात कर रही हूँ हमारे parents की anniversary की, चाहे वो सिल्वर जुबली हो या गोल्डन जुबली हो। अगर ये celebration है और आप अपने भाव की अभिव्यक्ति अपने parents के लिए रखना चाहते हैं, आप कैसे बोले, क्या बोले और अपनी भावनाओं को उन तक कैसे पहुँचाएँ अपने शब्दों के माध्यम से, तो ये खास स्पीच उन सभी लोगों के लिए है जो अपने parents से प्यार करते हैं और उनके लिए अपनी भावनाओं को बताना चाहते हैं। कहते हैं कि जो मन में होता है उसे दिखाना पड़ता है, जताना पड़ता है शब्दों के माध्यम से। तो शब्द एक ऐसी कला है जो हमारे मन के भावों को उन तक पहुंचा देती है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं ये खास वीडियो आज अपने parents की anniversary के लिए, जो आप स्पीच के माध्यम से दे सकते हैं और बोल सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का ये खास वीडियो। ये उत्सवों का वो त्यौहार है जो एक दूसरे की प्यार की प्रगाढ़ता को दर्शाता है। जैसे जैसे समय बीतता जाता है उनका प्यार और बढ़ता जाता है और इस मौके पर जीवन साथी एक दूसरे के लिए प्यार को व्यक्त करते हैं, आभार को व्यक्त करते हैं। और ऐसे खास मौके पर मुझे आज स्पीच देने का मौका मिल रहा है। कुछ इस तरह से कहकर आप अपनी शुरुआत कर सकते हैं। आप कह सकते हैं कि आज मुझे अपने parents के लिए जो क्षण मिला है वो मेरे लिए बहुत यादगार बनने वाला है। आज आप इस संध्या में आए और मेरे माता-पिता की इन खुशियों में शामिल हुए, हमारी इन खुशियों में शामिल हुए, मैं आज पूरे परिवार की ओर से दिल से आपका धन्यवाद करती हूँ। और ये कहने के बाद आप कह सकते हैं कि आज मैं आपको प्रेम की वो कहानी सुनाने जाऊंगी, जब से मैंने अपने आप में समझ को पाया है, मैं जब से समझने लगा हूँ, जानने लगा हूँ और मैंने इस खूबसूरत जोड़े के साथ जो जीवन बिताया है उसका अनुभव और ऐसी एक प्रेम कहानी मैं आपको बताना चाहता हूँ।
आज मैं इतने सालों से इन दोनों को देख रहा हूँ और जिस मुकाम से मैंने शुरुआत की थी, आज मैं देखता हूँ कि जितने साल बीतते गए हैं, मेरे मम्मी पापा का प्यार उतना बढ़ता गया है। दोनों एक दूसरे के लिए हमेशा समर्पित रहते हैं और एक दूसरों को समर्पण के साथ उनकी जो आपसी प्यार है और समझ है और जो आदर है एक दूसरे के लिए, वो हमारे लिए एक प्रेरणा है। तो मुझे बहुत खुशी है और इस बात का मुझे गर्व है कि मेरे माता पिता ने मेरी परवरिश की है और मैं उनकी एक बेटी हूँ। ये बात का मुझे बड़ा गर्व है। और किसे पता था, ये कौन जानता था कि जो एक आकस्मिक विवाह हुआ है, जो एक मुलाकात के बाद हुआ है, वो इतने सालों के बाद एक दूसरे के प्यार में इतने पागल हो जाएंगे कि पचास साल का जीवन का सफ़र उन्होंने बड़ी सहजता के साथ पूरा कर लिया। आज मैं अगर ईमानदारी से ये बात कहूँ तो आज मुझे ये कहने में बड़ा गर्व महसूस हो रहा है कि इतनी खूबसूरत जोड़ी ने मेरी परवरिश की है और मैं आज उनकी बेटी हूँ। आज मैं अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ। आज मुझे उनके जीवन से बहुत सारी प्रेरणाएं मिली है, जीवन को जीने की एक सीख मिली है। तो आज इस खुशी के मौके पर आज मैं उनकी जितनी सराहना करना चाहूँ, शायद मेरे शब्दों में कमी आ जाएगी। और आज मैं कहूँगी कि ये ईश्वर का दिया हुआ अनमोल उपहार है मेरे लिए कि मुझे ऐसे माँ बाप मिले हैं और मैं उम्मीद करती हूँ कि हर जन्म में मुझे इस तरह के parents मिले ताकि मैं अपने जीवन को धन्य मान सकूं। आज उनका समर्पण, आदर्श और जो परिवार को एक साथ लेकर चलने की जो बात है वो आप सभी को दिखाई दे रही है। आज यहाँ पर आप आमंत्रित हुए हैं और यहाँ पर आपने मेरे माता पिता के प्यार की एक झलक देखी है। इतनी खूबसूरत जोड़ी आज हमारे सामने है। आज कहना चाहूँगी कि उम्र हो गई बूढ़ी पर आज भी प्यार है जवां, उम्र हो गई बूढ़ी पर प्यार आज भी है जवां, इससे खूबसूरत जोड़ी मिलेगी और कहाँ, मिलेगी और कहाँ। तो इतनी प्यारी जोड़ी के लिए एक बार जोरदार तालियों से मैं आपकी तरफ से उनका स्वागत करना चाहूँगी, उनका अभिनंदन करना चाहूँगी। आज मैं कहना चाहूँगी कि आप हर परिस्थिति में एक दूसरे के साथ रहे, चाहे जीवन का कोई भी उतार चढ़ाव का क्षण रहा हो, आपने एक दूसरे का हमेशा साथ दिया है और आज ये मुकाम और अपने प्यार की भव्यता को इतना बढ़ाया है। आज मैं ये सही मायने में देखती हूँ तो जब भी मैं इनकी आंखों में देखती हूँ तो कहीं न कहीं ये मुझे लगता है कि वो ये वो प्यार है जो निस्वार्थ भाव का प्यार है, जो मुझे पाने का हक है और उनमें खोना चाहता हूँ मैं। जब भी मेरे माँ बाप की आंखों में देखता हूँ तो मुझे उसमें पूरी दुनिया नज़र आती है और उनके आंखों के अंदर मुझे निस्वार्थ प्यार का रूप दिखता है, जिसे लगता है कि मैं पा सकता हूँ और ये मेरा ही अपना प्यार है।
तो बिना शर्त का, बिना किसी एक निस्वार्थ भाव का प्यार जब जब मैंने उनकी आंखों में देखा है तो जीवन की एक सही राह का मार्गदर्शन मुझे मिला है। सही मायने में अगर ये कहना चाहूँ कि आज जो मेरा वास्तविक आकार है, इसका कहीं न कहीं श्रेय पूरा मेरे मम्मी पापा को जाता है। आज मैं जीवन के जिस पड़ाव पर आया हूँ, मैंने हमेशा पाया है कि जब भी मैं असफल हुआ हूँ तो मुझे प्रोत्साहित करने के लिए वो हमेशा मेरे पीछे खड़े रहे हैं और मुझे वो संभल और वो हिम्मत उन्होंने दी है जो मुझे जीवन से लड़ना जिसने सिखाया है। आज वास्तविक रूप में मेरे माता-पिता ही मेरी ज़िंदगी का एक सबसे बड़ा अनुपम उपहार है। जीवन की मुश्किलों को सामना कैसे करना और उस जंग में नहीं हारना, ये जीवन की सत्यता को उन्होंने मुझे आज बताया है। आज मेरे मम्मी पापा सबके parents रहते ऐसे होते हैं कि अपने बच्चों का अच्छा चाहते हैं, उनके बच्चों की खुशी में उन्हें खुशी मिलती है। उन्हें लगता है कि हमारे बच्चे हमसे भी बढ़कर हो, जो हम में जो हम नहीं कर पाए वो हमारे बच्चे कर पाए। ये हर parents की एक वास्तविक उनका प्यार होता है और निस्वार्थ प्यार होता है। आज मैं मेरे माता-पिता की इस anniversary की बहुत बहुत बधाई देना चाहती हूँ और कहना चाहती हूँ कि जो प्यार का और आदर और सम्मान का जो आपका विश्वास है एक दूसरे के प्रति, उसको लेकर आपको कई मीलों तक आगे जाना है और आपकी ये सालगिरह बहुत यादगार और शानदार हो। और आज मैं इस खास मौके पर पूरे परिवार की ओर से, हमारे परिवार की ओर से कहना चाहूँगी कि सूर्य सा प्रभावशाली तेज है आपका, सूर्य सा प्रभावशाली तेज है आपका, चांद जैसा उजला स्वभाव है आपका, अनुशासित जीवन से सजाया है परिवार, अनुशासित जीवन से सजाया है परिवार, खुश नसीब है जो मिला हमें आपका ये घर संसार, आपका ये घर संसार। तो आज हम पूरा परिवार बहुत अपने आप को गर्व से महसूस करते हैं कि हमारे बीच, हमारे ऊपर उनकी छत्र छाया है जो हमें कभी जीवन में नहीं हारने देगी और हमेशा हमारे साथ खड़ी रहेगी, हमें सही मार्गदर्शित करेगी। तो कुछ इस तरह से कर कर आप अपने मन के शब्दों के माध्यम से अभिव्यक्ति कर सकते हैं। और तो मैं आप कुछ इस तरह से कह सकते हैं कि 50 सालों के इस सफ़र में आज इस या, दिन को यादगार बनाने के लिए आप सभी यहाँ पर एकत्रित हुए हैं। यह हमारे parents का वो प्यार समर्पण है जो आज सभी को उनकी खुशियों में बढ़ाने के लिए आप सभी को खींच लाया। उन्होंने इन रिश्तों को पाने के लिए अपने आप को बहुत समर्पित किया है, तभी उनका प्यार हम सभी को एक साथ ले पाया है।
आज इन खुशियों में आप शामिल हुए, पचास साल की इस प्रेम कहानी को आगे बढ़ाने का एक सूत्रधार बने, तो आज तहे दिल से मैं आप सभी का अभिनंदन करती हूँ, आभार व्यक्त करती हूँ। अंत में सबसे इस खूबसूरत जोड़ी के लिए आज दिल से ये बात कहना चाहूँगी कि रिश्तों की नाजुक डोर, रिश्तों की नाजुक डोर थामे बढ़ते गए एक दूजे की ओर। हुए पचास साल पूरे, कुछ सपने हुए पूरे, कुछ रह गए अधूरे, पर कम न हुआ इनका प्यार। यूं ही बढ़ता रहे आपके जीवन में प्यार की ये बहार, प्यार की ये बहार। तो कुछ इस तरह से कहकर आप अपने parents के लिए अपने भाव की अभिव्यक्ति कर सकते हैं और इस खास दिन को बहुत खास बना सकते हैं, एक यादगार क्षण बना सकते हैं। क्योंकि बहुत कम मौके हमें मिलते हैं कि हम अपने parents के लिए कुछ कर सकें, क्योंकि जीवन में उनके इतने उपकार रहते हैं कि हम उनकी कभी भी भरपाई नहीं कर पाते हैं। उनका प्यार निस्वार्थ होता है, उनके कर्ज को हम कभी नहीं चुका सकते हैं, लेकिन एकमात्र छोटा अपने शब्दों के माध्यम से अपने भाव की अभिव्यक्ति हम ज़रूर कर सकते हैं। तो इस खास मौके को आप कभी भी मत छोड़िएगा। अगर अपने parents के लिए कुछ कहने का मौका मिलता है, अपनी बातों को बताने का मौका मिलता है, तो ज़रूर आप अपने मन भावक, अपने आत्मीयता से जुड़े हुए शब्दों के माध्यम से अपने माता-पिता के चरणों में ज़रूर समर्पित कीजिएगा। ये खास वीडियो स्पीच थी कि हम अपने parents की anniversary को कैसे विश कर सकते हैं, किस तरह से बोल सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि ये छोटी सी स्पीच की जो स्क्रिप्ट रही है आप लोगों को पसंद आई होगी। तो दोस्तों वही बात कहूँगी, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और साइड में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरा हर आने वाला नया वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों फिर एक नई वीडियो नए अंदाज में आपके साथ मुलाकात करूँगी। तब तक के लिए टेक केयर, ओके बाय।